माल की बिक्री अधिनियम 1930 के अनुसार इनमें से क्या माल नहीं माना जाता? माल की बिक्री अधिनियम 1930 के अनुसार माल का अर्थ है स्टॉक, शेयर, जमीन से अलग किया घास, बढ़ती फसल और हर तरह की चल संपत्ति। अचल संपत्ति गुड्स नहीं है।
Under sale of goods act movable property sale of goods act में आती है, इसलिए इमूवेबल प्रॉपर्टी नहीं आती। Share sale of goods act में आता है। ग्रोइंग क्रॉप्स, जबकि स्टैंडिंग ट्रीज नहीं आएगा, लेकिन ग्रोइंग क्रॉप्स जो पक गया है अभी कटना है, तो वो अगर नहीं भी कटा है ज़मीन के साथ है तो भी उसे गुड्स माना जाएगा और वो Sale of Goods Act में आएगा। स्टॉक्स भी Sale of Goods Act में आएगा।
अतः विकल्प ए सही उत्तर है।